नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Newsstore24 में। तो आज हम बात करने वाले हैं टॉप 5 हैचबैक कार्स के बारे में। मार्केट में जल्द आने वाली हैं ये पांच कार्स, कम कीमत में मिलेंगे शानदार फीचर्स। भारतीय ऑटो बाजार में SUV कार्स पिछले कुछ साल में काफ़ी पॉपुलर रही हैं, लेकिन हैचबैक अभी भी बाजार का दिल और आत्मा है। यही वजह है कि कार बनाने वाली कंपनियां नई हैचबैक पेश करने पर काम करना जारी रखती हैं। हैचबैक न केवल किफ़ायती है बल्कि साइज में भी कॉम्पैक्ट है और इसलिए शहर की स्थितियों में बेहतर परफॉर्म करती है। भारत में नई हैचबैक की एक सीरीज जल्द ही लॉन्च होने वाली है। हम आपको उनमें से टॉप 5 कार्स के बारे में बताने जा रहे हैं। तो दोस्तों, पहली कार है new generation Maruti Suzuki Celerio. इस लिस्ट में पहले नंबर पर Maruti Celerio का नाम आता है। इसे मूल रूप से 2014 में लॉन्च किया गया था और अब मारुति इसे एक जनरेशन चेंज देने की प्लानिंग कर रही है। नेक्स्ट जनरेशन सिलेरियो भारत में नवंबर के तीसरे सप्ताह में बिक्री के लिए उपलब्ध होगी। ये कयास लगाई जा रही है कि ये दो इंजन ऑप्शन के साथ उपलब्ध होगी, एक एक लीटर पेट्रोल यूनिट और एक एक पॉइंट दो लीटर पेट्रोल यूनिट। तो दोस्तों, अगली कार है Maruti Suzuki Baleno facelift. Maruti जल्द ही भारत में बलेनो का एक नया वेरिएंट लॉन्च करने की तैयारी कर रही है। लगभग 2022 की शुरुआत में इसे पेश किया जा सकता है। अपडेट किए गए मॉडल में कुछ बाहरी बदलाव होंगे, जैसे कि रीस्टाइल्ड फ्रंट ग्रिल, नए बम्पर और फिर से डिजाइन किए गए एलईडी टेल लाइट्स। इंटीरियर में कुछ बड़े बदलाव भी देखने को मिलेंगे, जैसे एक रेस्टल डैशबोर्ड और एक नया floating type infotainment touch screen. Power train option मौजूदा वेरिएंट पर अपरिवर्तित रहने की उम्मीद है। तो दोस्तों, अगली कार है Citroen C3। Citroen C3 के 2022 में भारत में लॉन्च होने की उम्मीद है। हालांकि हमारे बाजार में इसके नज़दीकी कॉम्पिटिटर सब 4 मीटर एसयूवी होंगे, जैसे Maruti Vitara Brezza, Kia Sonet, Nissan Magnite है। C3 में 1.2 लीटर टर्बोचार्ज पेट्रोल इंजन से चलने की उम्मीद है। इसमें फ्लेक्स फ्यूल ऑप्शन के साथ इस पर मैनुअल और ऑटोमेटिक दोनों ट्रांसमिशन ऑप्शन दिए जाएंगे। तो दोस्तों, अगली कार है Maruti Suzuki Swift CNG। Maruti Bharat में अपनी सीएनजी ऑपरेटेड यात्री कार रेंज का विस्तार करने की योजना बना रही है और स्विफ्ट सीएनजी नेक्स्ट रो होने की उम्मीद है। लीक हुए डॉक्यूमेंट के अनुसार स्विफ्ट सीएनजी 1.2 लीटर इंजन द्वारा ऑपरेट होगी, जो पेट्रोल पर चलने पर तिरासी पीएस और सीएनजी पर चलने पर बहत्तर पीएस पावर डेवलप देगी। मारुति की रेंज में दूसरी सीएनजी कारों की तरह सीएनजी वेरिएंट केवल 5 स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन ऑप्शन के साथ उपलब्ध होगा। तो दोस्तों, अगली कार है Tata Tiago CNG। Tata Motors काफी लंबे समय से अपने वाहनों के लिए सीएनजी पावर ट्रेन पर काम कर रही है। टियागो सीएनजी के इस साल के आखिर से पहले भारत में बिक्री के लिए आए जाने की उम्मीद है। इसके बाद टिगोर सीएनजी की संभावना होगी। सीएनजी पावर ट्रेन में स्टैंडर्ड टियागो के समान 1.2 लीटर पेट्रोल इंजन शामिल होगा, लेकिन एक फैक्ट्री फिटेड सीएनजी किट के साथ हम उम्मीद करते हैं कि टियागो सीएनजी पर केवल 5 स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन ऑप्शन उपलब्ध होगा, जिसमें एएमटी ऑप्शन सिर्फ पेट्रोल वेरिएंट तक सीमित होगा। तो दोस्तों, इस वीडियो में दी गई जानकारी अगर आपको पसंद आई हो और भविष्य में ऐसी जानकारी प्राप्त करने के लिए इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें और शेयर करें। धन्यवाद।